So hey learners, welcome back to stock dictionary. आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा flag pattern क्या होता है, इसकी फॉर्मेशन कैसी होती है, इसे ट्रेड कैसे करते हैं। वीडियो शुरू करने के पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपको trendline ड्रॉ करना नहीं आता तो आप पहले डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके उस वीडियो को देखें, उसके बाद इस वीडियो को देखें तो अच्छा रहेगा। सो flag pattern दो तरह के होते हैं, एक बुलिश और दूसरा बेरिश। तो हम एक एक करके दोनों flag pattern की फॉर्मेशन को देखेंगे। आइए पहले bullish flag pattern की फॉर्मेशन देखते हैं। सो आप लोगों को पता होगा, अप ट्रेंड के दौरान मार्केट सीधा ऊपर नहीं जाता, मार्केट एक फॉर्मेट में ऊपर उठता है। मार्केट पहले थोड़ा ऊपर जाता है, फिर मार्केट एक छोटे पीरियड के लिए कंसोलिडेट करता है या करेक्ट होता है और फिर अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करता है। सो अप ट्रेंड के समय जब एक शार्प मूवमेंट के बाद कंसोलिडेशन पीरियड या करेक्शन के समय हमें दो trendline एक दूसरे के पैरेलल मिलते हैं तो हम इसे bullish flag pattern बोलते हैं। पॉसिबिलिटी है कि जब प्राइस या कैंडल अपर trendline को ब्रेक करती है तो यहाँ से प्राइस वापस अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करती है और ऊपर जा सकती है। आइए चार्ट पर एग्जांपल देखते हैं। सो यहाँ आपको दिख रहा होगा मार्केट अप ट्रेंड में है और यहाँ एक शार्प मूवमेंट के बाद मार्केट थोड़ा करेक्ट होता है। सो क्या हम यहाँ एक trendline कैंडल के नीचे ड्रॉ कर सकते हैं कुछ इस प्रकार, और क्या एक और trendline कैंडल के ऊपर ड्रॉ कर सकते हैं कुछ इस प्रकार। सो नाउ अब हमारे पास एक शार्प मूवमेंट के बाद दो पैरेलल trendline है। So this is a bullish flag pattern. आइए अब बेरिश flag pattern का फॉर्मेशन देखते हैं। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, अप ट्रेंड के समय सीधा मार्केट ऊपर नहीं जाती, उसी प्रकार डाउन ट्रेंड के समय मार्केट डायरेक्ट नीचे नहीं जाती, मार्केट करेक्शंस के साथ नीचे आती है। सो अगर इस करेक्शन पीरियड में हमें दो trendline एक दूसरे के पैरेलल मिलती है तो हम इसे बेरिश flag pattern बोलते हैं। जो शार्प मूवमेंट होता है वो flag के पोल की फॉर्मेशन करता है और trendline flag की फॉर्मेशन करता है। आइए इसे चार्ट पर देखते हैं। सो यहाँ आपको दिख रहा होगा मार्केट डाउन ट्रेंड में है और इस पॉइंट पर मार्केट में एक शार्प मूवमेंट होता है। नेक्स्ट, यहाँ आपको दिख रहा होगा शार्प मूवमेंट के बाद मार्केट में करेक्शन आता है। सो क्या हम एक trendline कैंडल के नीचे ड्रॉ कर सकते हैं कुछ इस प्रकार सिंपली, और क्या हम एक trendline कैंडल के ऊपर ड्रॉ कर सकते हैं कुछ इस प्रकार। सो नाउ हमारे पास डाउन ट्रेंड के दौरान एक शार्प मूवमेंट है जो flag के पोल की फॉर्मेशन करता है और करेक्शन पीरियड में हमारे पास दो पैरेलल trendline है जो flag की फॉर्मेशन करता है। नाउ ये एक बेरिश flag है, तो पॉसिबिलिटी है अगर प्राइस या कैंडल लोअर trendline को ब्रेक करती है तो यहाँ से प्राइस नीचे जा सकती है। पर आपको एक बात हमेशा याद रखना है, आपको कंफर्मेशन के लिए वॉल्यूम को यूज़ करना है। आपको देखना है जिस कैंडल पर breakout हुआ क्या उस कैंडल का वॉल्यूम हाई था या लो था। अगर वॉल्यूम हाई है तो ये हमारे लिए एक कंफर्मेशन का काम करेगी। सो, अब हम समझते हैं कैसे हमें इन पैटर्न्स को ट्रेड करना है। सो, यहाँ आपको दिख रहा होगा एक bullish flag pattern की फॉर्मेशन होती है। नेक्स्ट इस पॉइंट पे आपको दिख रहा होगा एक ग्रीन कैंडल ने अपर trendline को ब्रेक किया, पर अभी आपको यहाँ कोई ट्रेड नहीं लेना। आपको देखना है अगर नेक्स्ट कैंडल इस breakout वाले कैंडल का हाई ब्रेक करके क्लोजिंग दे दे तो आप यहाँ बाय कर सकते हो। और एडिशनली आप वॉल्यूम को as a confirmation indicator use कर सकते हो। अगर breakout कैंडल का वॉल्यूम हाई है तो ये आपको एक एडिशनल कंफर्मेशन प्रोवाइड करता है। एक और एग्जांपल देखते हैं। यहाँ आपको दिख रहा होगा मार्केट में एक अपवर्ड मूव के बाद मार्केट थोड़ा करेक्ट होता है और इस करेक्शन पीरियड में हमें दो पैरेलल trendline मिलते हैं। सो नाउ अब हमारे पास एक bullish flag pattern है। अब हमें breakout का वेट करना है। सो इस पॉइंट पर एक बिग ग्रीन कैंडल ने trendline को ब्रेक किया, पर अभी आपको कोई ट्रेड नहीं लेना, आपको वेट करना है। अगर नेक्स्ट कैंडल इस कैंडल का हाई ब्रेक करके क्लोजिंग दे दे तो आप यहाँ बाई कर सकते हो। पर बेटर कंफर्मेशन के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा आप ऑलवेज वॉल्यूम को देखें। आपको देखना है क्या इस पॉइंट पर वॉल्यूम हाई है या लो। अगर वॉल्यूम हाई है तो ये एक पावरफुल कंफर्मेशन का काम करती है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ आपको दिख रहा होगा मार्केट अच्छे खासे मूवमेंट से नीचे गिरने के बाद थोड़ा सा करेक्ट होता है और यहाँ हमें एक बेरिश flag pattern मिलता है। सो अब हमें breakout का वेट करना है। नेक्स्ट इस पॉइंट पर आपको दिख रहा होगा एक रेड कैंडल ने trendline को ब्रेक किया, पर अभी आपको कोई ट्रेड नहीं लेना, आपको वॉल्यूम चेक करना है। अगर वॉल्यूम हाई है तो आप यहाँ ट्रेड ले सकते हो। और भी different kind of flag pattern होते हैं, हम उन्हें नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। सो होपफुली गाइस आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck for your stock journey.